Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम फिर से बनाने वाले हैं Redmi Note 10। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ऐसा है, जब हम इसे चार्जिंग पे लगाए तो ज़ीरो वन रीडिंग ले रहा है, मतलब सीपीयू वोल्टेज नहीं बना रहा है। इसकी वजह से हमारा फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। तो हम फटाफट फ़ोन खोल लिए, मदरबोर्ड भी बाहर निकाल लिए, कैमरे भी बाहर निकाल लिए। इसके बाद आ जाते हैं हम माइक्रोस्कोप पे। उसके बाद हम सीपीयू की जो चारों तरफ की कटिंग है वो कर लेते हैं। उसके बाद चारों कोने में थोड़ा थोड़ा पेस्ट डाल देते हैं। उससे होगा ये, जब हम हीट मारेंगे तो पेस्ट आईसी के नीचे चले जाएगा, तो उससे तो उसके बाद हम धीरे धीरे ब्लेड डालेंगे तो हमारा सीपीयू जो है वो बाहर निकल जाएगा। तो अभी हम फटाफट जगह पूरी क्लीन कर लेते हैं डी शॉल्टिंग वायर की मदद से। इस तरीके से पूरी जगह क्लीन कर लेनी है। देख लीजिए हमारी जगह पूरी क्लीन हो चुकी है, लेकिन कहीं कहीं शॉर्टिंग है तो हम इसे शॉर्टिंग निकालने के लिए हम यूबी ग्लू का यूज़ करेंगे। तो देख लीजिए हमने इस तरीके से यूबी ग्लू लगा चुका है जहाँ जहाँ शॉर्टिंग वाला एरिया है वहाँ पे, कि जब हम प्रोसेसर बैठा ले तो हमारा कुछ शॉर्ट ना हो। तो अब आ जाती है बारी सीपीयू साफ़ करने की। तो सीपीयू को भी इस तरीके से हमें क्लीन करना है, नीट एंड क्लीन। देख लीजिए आप, इस तरीके से क्लीन करना है और इसके बाद इसे रिवॉल्व कर लेना है। अगर आईसी के बॉल आपके एक बार में इक्वल नहीं बनते तो कटिंग करके एक से दो बार आप बना लेना है, क्योंकि आपके बॉल जो है एक जैसे चाहिए, नहीं तो कई बार क्या होता है हमारे बॉल नीचे जाके शॉर्ट हो जाते हैं, उसकी वजह से फ़ोन हमारा ऑन नहीं होगा। तो अभी हम थोड़ा पेस्ट लगा के आईसी को हिट मार लेंगे, उससे होगा ये बॉल जो प्रॉपर नहीं होंगे वो जगह पे आ जाएंगे। तो देख लीजिए हमने यूबी ग्लू देखो सब तरफ लगा चुका है, तो सब बॉल अलग अलग है, वहाँ पे मिले हुए नहीं है। तो अभी हम फटाफट इसे सीपीयू का नॉइज़ जहाँ है हमें वहीं रखना है और उसके बाद इसे हिट मार के हम आईसी पूरी लगा लेंगे। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके से। तो अभी हमने हिट मारना चालू कर दिया है। तो धीरे धीरे हिट मारना है, कोई घाई नहीं करना है। आईसी खुद ब खुद अपनी जगह ले लेती है, एकदम प्रॉपर जगह हमने लाइन लाइन मिला के आईसी को प्रॉपर रख लेना है, तो खुद ही आईसी अपनी जगह पकड़ लेती है। तो देख लीजिए बस इस तरीके से हिट मारना है आपको भी। बस हमारा सीपीयू बैठने ही वाला है। देख लीजिए पेस्ट बाहर आ चुका है। तो अभी हम मदरबोर्ड को ठंडा होने देते हैं और इसे फटाफट स्पीड में पैक करते हैं। रिपेयर के लिए डालना है, आपका कोई फ़ोन रिपेयर के लिए डालना है तो नीचे दिए हुए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट ज़रूर कीजिए। तो अगर आपने अभी तक के हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। तो देख लीजिए फाइनली गाइस हमारा रिजल्ट आ चुका है, हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। तो अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए डालना है तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। अब मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर देख लीजिए इस तरीके से हम पूरा टेस्ट करते हैं, उसी बात कस्टमर को देते हैं। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.